Welcome guys to 100 Day Beginner Series, the most structured free course for beginners in stock market. Hello guys, आज है Day 13 of 100 Day Beginner Series, जहां हम जानने वाल हैं, Step by Step Fundamental Analysis को, और यहां पर मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप Fundamental Analysis के थूँँ, एक Fundamentally Strong Stock सेलेक कर सकते हैं, Long Term Investment के लिए, तो इससे पहले कि मैं आपको यहां पर डीटेल में Fundamental Analysis के बारे में बताऊँ, मैं आपको कुछ Conditions बताऊँगा जिसके आपको Confirmations लेने बहुत ज़्यादा जरूरी हैं, और उसके बीना आप यहां पर Stock को नहीं सेलेक करोगे, तो सबसे पहली जो यहां पर Condition वो है कि जो आपका Risk होना चाहिए, वो Minimum होना चाहिए, विकाज यहां पर आप Long Term Stock को Hold करने वाले हो, तो यहां जो आपका Risk पहले ही से होगा, वो बहुत ज़ादा होगा, तो ऐसा क्योंकि आप Long Term के लिए Hold करोगे, तो वहां पर जो Stop Loss होगा, वो लंबा होगा, तो ऐसे आपको Stock दूढना है, जिसमें Risk आपको सबसे Minimum हो, और Reward आपको Maximum हो, और यह कब हो पाएगा, यह आपको Second Point पर समझ में आएगा, जब आप एक Market Leader को Select करोगे, मतलब कि जो भी आप Stock को Select करोगे, वो अपनी Industry में, अपने Sector में Top पर होना चाहिए, और सबसे बड़ा Market Cap होना चाहिए, और सबसे जादा उसका Market Share होना चाहिए, ठीक है, ऐसे Stock को आप जब Select करोगे, तो वहां पर आपका जो Risk रहेगा, वो काफी जादा कम होगा, अब Next, जो आपको Consideration, जो Condition का ध्यान रखना है, वो यह है कि Company at least पिछले 3 साल से Profit में होना चाहिए, Net Income उनका Profit में होना चाहिए, अगर Company पिछले 5 साल से Profit में हैं, तो Well and Good, ठीक है, यह कुछ Points हैं, यह कुछ आपको Conditions हैं, जो आपको यहाँ पर Confirmation जिसके ले नहीं है, और यहाँ पर मैं आगे बढ़ू, तो बताता हूँ मैं आपको की दो तरीके की यहाँ पर Long Term Investment होते हैं, पहला होता है जो यहाँ पर होता है Safe Investors, जो ऐसे सेक्टर में Invest करते हैं, जो की यहाँ पर हमेशा चलते हैं, जैसे की FMCG का सेक्टर हो गया, फार्मा का सेक्टर हो गया, अब देखिए, आप FMCG क्या होता है Fast Moving Consumer Goods, मतलब की जो हम रोज डेली इंटेक करते हैं, जैसे की आप सुबह उठते हैं, आप सबसे पहले Colgate यूज़ करते हैं, आप कोई भी Toothpaste यूज़ करते हैं, फिर आप वहाँ पर नाश्ता बनाते हैं, मैगी बना लेते हैं समझ लीज़ें, फिर आप वहाँ पर Coconut Oil लगा लेते हैं, और यहाँ पर आप Catbury खा लेते हैं, और फिर इसी तरीके से आप पास्ता खाते हैं, तो जो भी यह सब सारे चीज़ें, यह आते हैं Consumer Goods में, और यह फॉल करते हैं FMCG सेक्टर में, अब यह सेक्टर जो है हमारा FMCG का, यह हमेशा आपको देखने को मिलेगा, एक Rising Trend मे ही होता है, इसकी डिमांड डेली बेसिस पे बढ़ती जाती है, जैसे की और जैसे की पिछले 10 साल में लेखते हैं, पिछले 10 साल पहले भी लोग टूथपेस करते थे, लोग Coconut Oil यूज़ करते थे, मैगी चलती थी, पास्टा चलता था, और भी काफी सारी चीज़े, FMCG के सेक्टर में फॉल करती हैं, और यह जो होता है सेक्टर, यह काफी जाद आपको Stable देखने को मिलता है, और हमेशा से एक Rising Trend में होता है, बिकर्स यहाँ पे जो इसकी डिमांड रहती हो, यहाँ पर जो आपका Risk होता है, वो काफी जादा कम होता है, बट आपको एक चीज़ हमेशा द्यान रखनी होगी, लाइफ में, जहाँ पर भी आप Risk कम लोगे, तो आपको Reward भी कम ही मिलेगा, तो यहाँ पर जो Stocks होते हो, थोड़े Slow Moving होते हैं, No Doubt, यहाँ पर देख सकते हैं, इस बार बहुत अच्छी तेजी हमको इस वाले Rally में देखने को मिली, FMCG सेक्टर में, बट हर बार ऐसा नहीं होता है, तो जो Safe Investors होते हैं, वो FMCG या फिर Pharma सेक्टर, दवा भी आप हमेशा यूजी करते रहते हो, तो उनके भी revenue हमको अच्छे से growth करते दिखते ही हैं, Pharma का सेक्टर भी, तो यह दोनों स्टॉक्स में, Safe Investors इंवेस्ट करते हैं, Long Term के basis पे, और जो Second Type का, जो यहाँ पर investors होते हैं, वो Risky investors होते हैं, Long Term के, वो एक ऐसे सेक्टर को choose करते हैं, जो आने वाले कुछ सालों में, हमको एक emerging revolutionary movement दिखा सकता है, और उसमें काफी ज़्यादा तेजी से हमको, उसकी जो growth है, वो compound होती दिखेगी, ऐसे sectors जैसे कि, अगर हम पिछले 5-6 साल पहले की बात करें, तो जैसे कि यहाँ पर, यह हमारा communication का, जो stocks थे, जैसे कि, जीओ ने यहाँ पर, जब data launch किया, free data, तो उसके बाद, जो यहाँ पर internet users थे, जो internet conception था इंडिया में, वो revolutionary बड़ा, तो वो ऐसे stocks में, जो हमारे second type के investors होते हैं, वो invest करते हैं, इनके investment में थोड़ा risk जादा होता है, इसके बारे में हम कल जानेंगे, जो की part two video होगा, और उसमें मैं वो तरीके के investment कैसे किया जाती है, उसके बारे में बताऊंगा, तो चलिए आप आज के इस video को शुरू करते हैं, जो इसमें हम यहाँ पर safe investors कैसे, अपने जो हमारा capital है, उसको यहाँ पर compound कर सकते हैं, थोड़ा slow आपका compound होगा, बट यहाँ पर जो आपका risk है, वो भी काफी ज़्यादा काम होगा, तो हम यहाँ पर select कर लेते हैं, कि हम यहाँ पर FMCG के stock को, यहाँ stock में से, FMCG sector में से एक stock उठाएंगे, तो अगर आपको जानना है, कि इस particular sector में कौन-कौन से stocks फॉल करते हैं, तो यहाँ पर आपको आजाना है, sectorial index सर्च करके, sectorial indices अगर आप सर्च करेंगे, तो आपको NAC की site मिल जाएगी, उस पर आपको आजाना है, मैं इसकी आपको link description में provide कर दूँगा, फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं, काफी जादा हमको sector-wise index देखने को मिलें, तो यहाँ पर FMCG के index में हम click करेंगे, तो यहाँ पर click करते ही, हमको data बता दिया जाएगा, कि कौन-कौन से यहाँ पर stocks इस particular sector में fall करते हैं, तो इनका contribution भी side में लिखा है हमको, investment करते हैं, ITC के अंडर fall करता है, तो personally, obviously इसका distribution यहाँ पर contribution है, FMCG सेक्टर में सबसे जादा है, बट यहाँ पर जो market capitalization अगर आप देखेंगे, तो हिंदुस्तान Unilever का काफी जादा है ITC से, अगर यह मुझे कैसे पता चला, इसके लिए आपको यहाँ पर आना पड़ेगा, ticker tape की side पर, ticker tape की side पर आ जाएंगे हम, और फिर हम इन दोनों जो stocks थे, उनको यहाँ पर search करेंगे, सबसे पहले मैं यहाँ पर ITC को कर लेता हूँ, ITC के अगर stock को मैं देखूँ, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, इसका market capitalization है, 4,11,000 करोड का, और वहीं पर अगर मैं हिंदुस्तान Unilever का देखा हूँ आपको, तो वहीं अगर हिंदुस्तान Unilever का हम यहाँ पर market capitalization देखेंगे, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसका है 6,33,500 करोड, तो यह काफी जादा ITC से, तो हम इस sector से हिंदुस्तान Unilever को select करने वाले हैं, because obviously यह market leader है उस particular sector में, अब यहाँ पर आपको आगे का जो fundamental analysis है, वो ticker tape की side पर ही करना है, तो हमने यहाँ पर select कर लिया हिंदुस्तान Unilever को, और यहाँ पर आपको इसके key matrices देख सकते हैं, और सबसे पहली चीज़ आपको जो देखना है, उसके financials में आजाईए, मैंने आपको बताया, कि जो पिछले 5 साल से वो profit में होना चाहिए, at least पिछले 3 साल से तो होना ही चाहिए, अब हमको market leader तो मिल गया है, 6,000 करोर, 6,700 करोर, फिर उसके बाद 7,900 करोर, फिर उसके बाद 8,800 करोर, और अभी तक ये till this month आप देख सकते, 9,000 करोर का total net income इनों ने generate कर दिया है, तो अगर आप एक चीज़ को ध्यान देंगे, पिछले 5 साल से क्या, उससे पहले भी अगर आप याँ ध्यान देंगे, तो लगातार इनके जो revenue है, net income है, वो increase ही हुए है, और revenue भी उसके साथ-साथ बाफी तेजी से बढ़ा है, तो यहाँ पर ये company profit में भी है, बहुत अच्छे profit में है, तो अब हम आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर भी एक green flag दे दिया हमने, अब balance sheet पर आएंगे, balance sheet में हमको क्या देखना रहता है, हमको asset versus liabilities देखना रहता है, asset क्या होता है, asset को वो चीज होती है, वो particular चीजे होती है, जो कुछ value रखती है company की, और वो अगर company समझ लीजे, आज बंद हो जाती है, तो उसके पास इतना asset होना चीजे, कि वो अपनी पूरी, जो उसकी liabilities है, मतलब जो उसको देना है, कर्ज वगरा है, लोन है, वो उसको बेच कर, अपने assets को बेच कर, वो fulfill कर दे, तो यहाँ पर आप देख सकते है, asset हमको 70,500 करोर का, देखने को मिल रहा है, उसके सामने liabilities, यहाँ सिर्फ और सिर्फ 21,000 की, total liabilities है, और यहाँ पर asset, at least double होना चाहिए, liabilities के वो अच्छा माना जाता, अब यह तो 3 गुना के आसपास है, तो यह more than 3 times है, तो यह बहुत जादा अच्छा है, तो हिंदुस्तान Unilever, अभी तक से green flags हमें दिये जा रहा है, और यहाँ पर हम cash flow में भी आजेंगे, कि free cash available है, यानि free cash market, जो यहाँ पर stock होता है, उसके पास थोड़ा रहना चाहिए, जिसके through, वो new investment करता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, 7,800 crores, यहाँ पर free cash भी available है, हिंदुस्तान Unilever के पास, तो financials के sector में, इसको green flag मिल चुका है, अब यहाँ पर हम आ जाएंगे, peers में, और peers में हम यहाँ पर सबसे पहले, इस वाले tap को खोल देंगे, जो की हम screener पर आ जाएंगे, तो यहाँ पर हम compare करेंगे, इसको दूसरे, इसी के sector के stocks से, तो यहाँ पर आपको सब sectors पर click करना होगा, और यहाँ पर consumer staples में, आप drop down Mary उखो लेंगे, तो काफी जादा चीज़ें आपको और देखने को मिलेगी, alcoholic beverages मैं personally नहीं invest करूँगा, तो soft drinks, tea and coffee, agro products, FMCG food, और food and meats, seeds, sugars and personal products, इन सारे stocks को हम यहाँ पर ले लेते हैं, screener में, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, 251 results आ चुकें, और इन में भी market capitalization, हिंदुस्तान, Unilever सबसे जादा hold करता है, और अगर अब हम दूसरी यहाँ पर ratios और दूसरी चीज़े को भी add कर लेते, ताकि हमको और एक अच्छा clear picture मिल जाए, तो सबसे पहले हम यहाँ पर किसको add करेंगे, 5 years of CAGR को यहाँ पर ले लेते, और हमारे पास क्या है, return on equity को add कर लेते, return on equity, ROC को add कर लेते, return on equity को add कर लेते, और यहाँ पर debt to equity को भी यहाँ पर add कर लेते, तो यह जो हम पहले से इन सारे, जो भी यह है रेशियो इसके बारे में मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूँ तो आप यहां पर अगर आप देखेंगे यह कुछ बेसिक्स यहां पर हमार पास रेशियो जिसके बेसिस पर हम दूसरे स्टॉक से इसको कंपार करने ले हिंदुस्तान यूनिलिवर का अगर यह यहां पर आपको लिस्टेड स्टॉक्स देखने को मिल रहे हैं उन में से काफी ज्यादा अच्छा है और यहां पर थोड़े स्टॉक्स हैं जैसे कि हमार पास जेलेट का है उसके जीरो डेप टुक्विटी है बट स्टिल टू टाइम्स इसका डेप टुक्विटी चल रहा ह इंदुस्तान उनिलीवर का और रेटर अन इक्विटी की बात करें तो उनको 18 टाइम्स का देखने को मिल रहा है 18% का सॉरी और नेसले इंडिया का देख सकते हैं आप 100% का है बट यहां पर अगर आप इसके नेसले इंडिया का डेप टुक्विटी देखेंगे तो 12 टाइम का चल रहा है जो की काफी जादा है ठीक है और आपको जो दूसरे भी स्टॉक्स जिनका आपको यहां पर रेटर ओन इक्विटी जादा दिख रहा है उसका आप डेप टुक्विटी देख सकते बहुत जादा जैसे की ब्रिटैनिया इंडिस्ट्री का 95 टाइम्स चल रहा है यहां पर डेप टुक्विटी तो इस तरीके से अभी तक हमको हिंदुस्तान उनिलिवर जैसा स्टॉक नहीं देखने को मिला है और मार्केट कैप भी इसी का सबसे जादा है और रोसी भी हमको 20% का देखने को मिला जो की काफी जादा डीसेंट है और यहां पर आपको हमेश इसी स्टॉक लेना जो स्टेबल हो डीसेंट हो पिछले पात साल में अच्छा हमको यहां पर रिटन दिया हो ठेक है और अभी यहां पर दूसरे एसपेक्स भी देख लेते हैं यहां पर पी रेशियो हमको 12 टाइम्स का देखने को मिला पी रेशियो आपे 71 टाइम्स का के बेसिस पर दूसरे उसी पर्टिकुलर से उसके वह स्टॉक को कंपैर कर सकते हैं तो यह सारे जो हमारे पास रेशियो थे वह भी देख सकते हैं आप उसमें भी हिंदुस्तान युनिलिवर कहीं ना कहीं ग्रीन फ्लैग दे रहा हमको और एक बहुत अच्छा इसका ओवर ले कर जा सकते हैं next level पर अब यहां पर हम क्या देखेंगे इसकी holding holding देखिए more than 50% होनी चीए promoters के पास और promoters की holding over 5-6 जो हमारी यह होती है quarter कम नहीं होना चाहिए आप यहां पर देख सकते हैं 6 quarter से 61.90 पर stable है तो promoters holding कम नहीं होना चाहिए मतलब कि अगर promoters ही बेच रहे तो तो मतलब उनके पास कुछ ऐसी information है कि company को यहां पर loss हो सकता है बट यहां आप देख सकते हैं लगतार यहां पर का जो promoters के holding है वो constant रही है तो यह भी एक अच्छी बात है तो यह आप देखने के बाद यहां पर आप चाट पर आ सकते हैं उस particular stock के और फिर आप एक ऐसे time के लि करना चाहिए जैसे कि आप यहां पर जैसी थोड़ा सा stock गिरेगा तो आप वहां पर थोड़ी position बना लोगे जैसी stock थोड़ा और गिरेगा थोड़ी और position बना लोगे और यह सबसे best तरीका में आपको बताता हूं यहां पर क्या करने का है आपको कब यहां पर SIP करना यहां पर इसको peers से भी compare कर लिया अब आपको एक outstanding stock मिल गया है तो अब यहां पर क्या करोगे आप daily time frame पर आओगे 200 day का moving average लगाओगे कैसे लगाओगे यह इंडिकेटर में आओगे और यहां पर moving average search करोगे moving average moving average यह रहा ठीक है moving average पर click करोगे आप तो आपर 9 period का आएगा फ नीचे trade करेगा तब आप position बनाओगे ठीक है तब आप जब भी थोड़ा थोड़ा गिरेगा आप थोड़ी थोड़ी position उसमें बनाते जाओगे जैसे कि आपको एक लाक उसमें लगाना है तो यहां पर देखिए यहां पर 5% गिरा तो आप उसमें 2000 लगा दोगे एक stock ले लो थोड़ा थोड़ा आपको invest करना है ताकि जो आपका average होगा वो आपका काफी जादा कम हो जाए आप समझ लीजे आपने यहीं पर एक लाक invest कर दिया तो यहां पर average आपका 2360 के around हो जाता और उसके बाद यहां पर देख सकते आप 1900 तक के Hindustan Unilever गया तो यहां पर अगर आप थोड़ी position लेते फिर थोड़ी position इस वाली candle पे ले लेते इस वाली candle पे ले लेते और फिर यहां पर भी लेते तो आपका average कहीं न कहीं यहां पर 2000 रूपीज के around आता ठीक है फिर उसके बाद आपका average कम हो जाता और आपके return साफी जादा अच्छे होते बट 200 day moving average के जैसी उ उपर स्टॉक चले जाता है तो आपको वहां पर compounding बंद कर देना आपको वहां पर S.I.P. को बंद कर लेना जैसी यहां पर यह candle के थू यह उपर चले गया इस वाली लाइन के जो की 200 day moving average के इसके बाद आप S.I.P. उस stock में करना बंद कर दोगे तो आप ट्राय करिए जब तक वो नीचे रहता है तब तक आप जितना भी आपको वहां पर total capital लगाना है उस particular stock में आप जब तक वो उसके नीचे ट्रेड कर रहा है तब ही आप उसमें invest कर लो ठीक है क्योंकि उसके बाद हमको एक trending move देखने को मिलता है 200 day moving average को जैसी cross कर लेता है वो particular stock और फिर वो time हो है आपका profit enjoy करने का ना कि उसमें position बनाने का ठीक है तो यही कुछ बताना था fundamental analysis के video में जहां पर एक safe investors क्या कर सकते हैं कैसे अपने जो capital को compound कर सकते हैं काफी देखे कचुए और यहां पर खरगोश की race में obviously यहां पर कचुए जीतते हैं तो यहां पर आपको जो safe investors हैं वो का सकता हूं पर यह मेरी thinking और मैं खुद भी यहीं चीज करता हूं मैं prefer करता हूं long term करना और मुझे लगता है कि जो compounding होती wealth की वह over a longer period of time ही होती ठीक है तो आज का डूट टास्क है वह आपको यहां पर हिंदुस्तान युनिविवर का तो मैंने कर लिया आप दूसरे stock का ऐसी stock को ढूंडिए जिसका market capitalization काफी जादा है फिर उसको आप यहां पर टिकर टेप पर उसका analysis करिए और फिर उसको पियर से उसके compare करिए new यहां पर tab में जाकर और फिर आपको अगर stock मिल जाता है तो वहां पर 200 day moving average लगाईए और जब उसके नीचे जाएगा तो आप वहां प पसंद आया हो अगर पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को like करें और इस चैनल को subscribe करें और कल मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए trade करते हैं profit बनाते हैं thank you